नमो बुद्धाय, जय भीम, जय भारत। आज तक हमने चक्रवर्ती महान सम्राट अशोका के ऊपर कई वीडियो बनाए हैं। आज हम उनका विस्तार से इतिहास जानने वाले हैं। वीडियो आखिर तक देखिए। चैनल का अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबाना मत भूलें। इसी के साथ नए वाले चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। नए वाले चैनल की लिंक ऊपर आ रही होगी या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। ज्वाइन बटन के जरिए चैनल के सदस्य ज़रूर बने। इंस्टाग्राम पर ज़रूर फॉलो करें। तो संसार के इतिहास में केवल तीन राजाओं को ही उनके नाम के साथ महान कहकर संबोधित किया जाता है। एक अलेक्जेंडर, दूसरे अकबर और तीसरे अपने महान सम्राट अशोका। भारत का संपूर्ण इतिहास विदेशियों द्वारा हारने का इतिहास है। केवल बौद्ध मत के रहे अशोका ही एकमात्र ऐसे मूल भारतीय राजा हुए जिन्होंने सारे भारत समेत आज का नेपाल, बांग्लादेश, पाकिस्तान आदि को एक देश और एक झंडे के नीचे जीत लिया था। केवल जीता ही नहीं बल्कि अपनी प्रजा को अपने बच्चे के समान प्रेम किया और बेहतरीन सुशासन दिया, जिसकी याद में आज भी हमारा राष्ट्र चिन्ह अशोक स्तंभ और झंडे पर अशोक चक्र है। सम्राट अशोक को अपने विस्तृत साम्राज्य के बेहतर कुशल प्रशासन तथा बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए जाना जाता है। जीवन के उत्तरार्ध में सम्राट अशोका और गौतम बुद्ध की स्मृति में उन्होंने एक स्तंभ खड़ा कर दिया था, जो आज भी नेपाल में उनके जन्मस्थल लुम्बिनी में माया देवी मंदिर के पास अशोक स्तंभ के रूप में देखा जा सकता है। उन्होंने बौद्ध धर्म का प्रचार भारत के अलावा श्रीलंका, अफगानिस्तान, पश्चिम एशिया, मिस्र तथा यूनान में भी। महान अशोका के अभिलेखों में प्रजा के प्रति कल्याणकारी दृष्टिकोण की अभिव्यक्ति की गई है। चक्रवर्ती सम्राट अशोक विश्व प्रसिद्ध एवं शक्तिशाली भारतीय मौर्य राजवंश के महान सम्राट थे। सम्राट अशोक का पूरा नाम देवनाम प्रिय अशोक मौर्य था। उनका राजकाल ईसा पूर्व दो सौ बहत्तर से ईसा पूर्व दो सौ बत्तीस प्राचीन भारत में था। मौर्य राजवंश के चक्रवर्ती सम्राट अशोक ने अखंड भारत पर राज्य किया है तथा उनका मौर्य साम्राज्य उत्तर में हिंदुकुश की श्रेणियों से लेकर दक्षिण में गोदावरी नदी के दक्षिण तथा मैसूर तक तथा पूर्व में बांग्लादेश से पश्चिम में अफगानिस्तान, ईरान तक पहुंच गया था। सम्राट अशोक का साम्राज्य आज का संपूर्ण भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, भूटान, म्यांमार के अधिकांश भूभाग पर था। यह विशाल साम्राज्य उस समय तक से आज तक का सबसे बड़ा भारतीय साम्राज्य रहा है। चक्रवर्ती सम्राट अशोक विश्व के सभी महान एवं शक्तिशाली सम्राटों एवं राजाओं की पंक्तियों में हमेशा शीर्ष स्थान पर रहे हैं। सम्राट अशोक ही भारत के सबसे शक्तिशाली एवं महान सम्राट हैं। सम्राट अशोक को चक्रवर्ती सम्राट अशोक कहा जाता है, जिसका अर्थ सम्राटों का सम्राट, और यह स्थान भारत में केवल सम्राट अशोक को ही मिला है। सम्राट अशोक को अपने विस्तृत साम्राज्य से बेहतर कुशल प्रशासन तथा बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए भी जाना जाता है।
सम्राट अशोक ने संपूर्ण एशिया में तथा अन्य आज के सभी महाद्वीपों में भी बौद्ध धर्म धर्म का प्रचार किया है। सम्राट अशोक के संदर्भ के स्तंभ एवं शिलालेख आज भी भारत के कई स्थानों पर दिखाई देते हैं। इसलिए सम्राट अशोक की ऐतिहासिक जानकारी अन्य किसी सम्राट या राजा से बहुत व्यापक रूप में मिल जाती है। सम्राट अशोक प्रेम, सहिष्णुता, सत्य, अहिंसा एवं शाकाहारी जीव प्रणाली के सच्चे समर्थक थे। इसलिए उनका नाम इतिहास में महान परोपकारी सम्राट के रूप में ही दर्ज हो चुका है। जीवन के उत्तरार्ध में सम्राट अशोक भगवान बुद्ध की मानवतावादी शिक्षाओं से प्रभावित होकर बौद्ध हो गए और उन्हीं की स्मृति में उन्होंने कई स्तंभ खड़े कर दिए, जो आज भी नेपाल में उनके जन्मस्थल लुम्बिनी में माया देवी मंदिर के पास सारनाथ, बोधगया, कुशीनारा एवं आदि श्रीलंका, थाईलैंड, चीन, इन देशों में आज भी अशोक स्तंभ के रूप में देखा जा सकता है। महान सम्राट अशोका ने बौद्ध धर्म का प्रचार भारत के अलावा श्रीलंका, अफगानिस्तान, पश्चिमी एशिया, मिस्र तथा यूनान में भी करवाया। सम्राट अशोक ने पूरे जीवन में एक भी युद्ध नहीं हारा। सम्राट अशोक के ही समय में तेईस विश्वविद्यालयों की स्थापना की गई, जिसमें तक्षशिला, नालंदा, विक्रमशिला, कंधार आदि विश्वविद्यालय प्रमुख थे। इन्हीं विश्वविद्यालयों में विदेश से कई छात्र शिक्षा पाने भारत आया करते थे। चक्रवर्ती सम्राट बिंदुसार तथा रानी धर्मा के पुत्र थे। इतिहास में बिंदुसार के तीन बेटों का उल्लेख है। सुसीम जो सबसे बड़ा था, अशोक और तिस्स। तिस्स अशोक का सहोदर भाई और सबसे छोटा था। इस बीच उज्जैन में ही विद्रोह हो गया था। अशोक को सम्राट बिंदुसार ने निर्वासन से बुलाया, विद्रोह को दबाने के लिए भेज दिया। हालाँकि उसके सेनापतियों ने विद्रोह को दबा दिया। हालाँकि उसके सेनापतियों ने विद्रोह को दबा दिया, पर उसकी पहचान गुप्त ही रह गई, क्योंकि मौर्यों द्वारा फैलाया गया गुप्तचर जाल से उसके बारे में पता चलने के बाद उसके भाई सुसीम द्वारा उसे मरवाए जाने का भय था। वह बौद्ध सन्यासियों के साथ रहता था। इसी दौरान सम्राट अशोक को बौद्ध विधि विधानों तथा शिक्षाओं का पता चल गया था। यहीं पर एक सुंदरी जिसका नाम देवी था, उससे अशोक को प्रेम हो गया। स्वस्थ होने के बाद अशोक ने उससे विवाह कर लिया। कुछ वर्षों बाद संघर्ष के बाद सम्राट अशोका मौर्य राजगद्दी पर बैठे। चक्रवर्ती सम्राट अशोक ने अपने राज्याभिषेक के आठवें वर्ष यानी कि दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में कलिंग पर आक्रमण किया था। कलिंग के आक्रमण के बारे में मैंने विस्तार से बात बताई है। आई बटन पर आपको लिंक मिलेगी, वहां जाकर पूरा वीडियो देखिए। कलिंग युद्ध ने सम्राट अशोक के हृदय में महान परिवर्तन कर दिया। उनका हृदय मानवता के प्रति दया और करुणा से उद्वेलित हो गया। उन्होंने युद्ध क्रियाओं को सदा के लिए बंद कर देने की प्रतिज्ञा की।
यहाँ से आध्यात्मिक और धम्म विजय का युग शुरू हुआ। उन्होंने महान बौद्ध धर्म को अपना धर्म स्वीकार किया। सिंहली अनुश्रुतियों, दीपवंश एवं महावंश के अनुसार सम्राट अशोक को अपने शासन के चौदहवें वर्ष में निगोनाथ नामक भिक्षु द्वारा बौद्ध धर्म की दीक्षा दी गई थी। तत्पश्चात मोगाली पुत्र तिस्स के प्रभाव से वे पूर्णतः बौद्ध हो गए थे। दिव्यदान के अनुसार सम्राट अशोक को बौद्ध धर्म में दीक्षित करने का श्रेय उपगुप्त नामक बौद्ध भिक्षु को जाता है। सम्राट अशोक ने अपने शासनकाल के दसवें वर्ष प्रथम सर्वप्रथम बोध गया की यात्रा की थी। तदुपरांत अपने राज्याभिषेक के बीसवें वर्ष में लुम्बिनी की यात्रा की थी तथा लुम्बिनी ग्राम को करमुक्त घोषित कर दिया था। बौद्ध धर्म स्वीकारने के बाद उन्होंने उसे अपने जीवन में उतारने का प्रयास भी किया। उन्होंने शिकार तथा पशु हत्या करना छोड़ दिया। उन्होंने ब्राह्मण एवं अन्य संप्रदायों के सन्यासियों को खुलकर दान देने का भी आरंभ किया और जन कल्याण के लिए उन्होंने चिकित्सालय, पाठशाला तथा सड़कों आदि का निर्माण करवाया। उन्होंने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए धर्म प्रचारों को नेपाल, श्रीलंका, अफगानिस्तान, सीरिया, मिस्र तथा यूनान में भी भेजा था। इसी कार्य के लिए उन्होंने अपने पुत्र एवं पुत्री को भी यात्राओं पर भेजा था। अशोक के धर्म प्रचारों में सबसे अधिक सफलता उसके पुत्र महेंद्र को मिली। महेंद्र ने श्रीलंका के राजा तिस्स को बौद्ध धर्म में दीक्षित किया था और तिस्स ने बौद्ध धर्म को अपना राजधर्म बना लिया और महान सम्राट अशोक से प्रेरित होकर उसने स्वयं को देवनाम प्रिय की उपाधि दी। सम्राट अशोक के शासनकाल में ही पाटलिपुत्र में तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था, जिसकी अध्यक्षता मोगली पुत्र तिस्स ने की। यही अभिधम्म पिटक की रचना भी हुई और बौद्ध भिक्षु विभिन्न देशों में भेजे गए, जिनमें अशोक के पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा भी शामिल थे, जिन्हें श्रीलंका भेजा गया था। महान चक्रवर्ती सम्राट अशोका ने लगभग 40 वर्षों तक शासन किया, जिसके बाद उनका लगभग दो सौ चौंतीस ईसा पूर्व में मृत्यु हुई। उनके कई संतान तथा पत्नियां थी और उनके बारे में अधिक पता नहीं है। उनके पुत्र महेंद्र तथा पुत्री संघमित्रा ने बौद्ध धर्म के प्रचार में योगदान दिया था। मित्रों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को दबाना मत भूलें। नए वाले चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में। नमो बुद्धाय, जय भीम, जय भारत।